सब्सक्राइब एक और ब्रैंड न्यू मीवाई कस्टोमाइजेशन के विडियो के उपर जिसपे मैं आप सबके लिए लेकिया हूँ एक ऐसे ब्रैंड न्यू कस्टोमाइजेबल एप्लिकेशन जिसे यूज़ करके आप अपने कोई भी शामी स्मार्टफोन पे काफी आरम से गूगल ओसका जो एप ड्रोयर होता है उसे आप एक्टिवेट कर सकते हो देख सकते हो मैं यहाँ पर ही उसका रहा हूँ रेड्मी नोट 5 प्रो काफी आरम से एक्टिवेट हो चुका है लाइक कुछ इस तरीके से आप एक्टिवेट करके आप अपने डिवाइस को थोड़ा सा शो अप और आप अपने फ्रेंड के डिवाइस से थोड़ा सा हट के दिखा सकते हो जानने के लिए इस वीडियो को प्लीज आखर तक जरूर देखना है काफी सारा लोग मुझसे पूछ सकते हो या बोल सकते हो कि भाई इस एप इड्रोयर को यूज करने के लिए मैं दूसरे कोई भी लॉंचर को भी यूज कर सकते हूँ झाये हो एपिक्स लॉंचर हो गया या नुवफा लॉंचर हो गया तो मैं सि मब्लि आपको इक बात बदाना चाहता हूँ तो perfect ही ही होगा आप इस application को एक बार try कर लो इस application में आपको ऐसा कोई भी problem देखने को नहीं मिलेगा तो अगर आपको यह application पसंद आती है तो मैं description भी इसका downloading प्रोवाइट कर दूँगा और अगर आप चाहते हो play store से डिलेक्री डाउनलोड करना आपको जाना होगा play store पर एंदर आपको वाँ पर search कारना होगा पिक store आयर तो अभी play store पर release भी नहीं हुआ अभी unrelease application है तो आपको simply इसे download कर लेना है तो play यहाँ पर download complete हो जाने के बाद है आपको 3 से 5 MB के अंदर आपको download हो जाएगा तो simply आपको इसे open कर लेना है करके जाना है swipe right करते करते हैं आपको यहाँ पर I am ready पर tap करना होगा एंदर आपको वाँ पर नीचे पर एक plus का बड़न दिख रहा होगा आप इसे चाहे कितने भी आप app drawer को create कर सकते हो multiple app drawer को create कर सकते हो मैं यहाँ पर एक बार tap करना होगा एंदर यहाँ पर बोलेगा home screen shortcut के permission को activate करने के लिए मैं simply यहाँ पर allow कर देता हूँ एंदर देख सकते हो एक app drawer आ चुका है सो यहाँ पर मैं यहाँ पर बीच में इसे लगा दूँगा सो काफी आरम से activate हो चुका है अगर आप जाते हो simply यहाँ पर design kit पे तो यहाँ पर design kit पे काफी सार option मिल जाता है जैसे यहाँ पर background के color को change कर सकते हो यहाँ पर आपको मिल जाता है levels levels का मतलब क्या होता है यहाँ पर shadow बगरा, size बगरा, drawer बगरा, font बगरा सब कुछ यहाँ पर change कर सकते हो यहाँ पर आइकन मिल जाता है आइकन पर जाके यहाँ पर के icon के size यहाँ पर आइकन दूसरे icon pack को भी add कर सकते हो जो काफी अच्छा बात है और यहाँ पर आपको मिल जाता है दूसरे जो features वह है drawer icon तो drawer icon का मतलब होता है यहाँ पर जो icon आपने add किया उसे आप यहाँ पर किसी भी drawer icon को add कर सकते हो पर काफी सारा multiples आपको drawer icon मिल जाता है जासे Android Oreo, White Nix, यहाँ पर Nougat, यहाँ पर Marshmallow सब कुछ यहाँ पर देखने को मिल जाएगा तो आप application को काफी जादा customize कर सकते हो customize करने के लिए आपको simply 100 rupees पे करना पड़ेगा इसका जो app drawer होता है application के वीडियो कैसा लगा, एए application कैसा लगा मुझे comment में please मुझे जरूर बता देना मैं आपके comment हर comment परता हूँ and then सारे comment का reply भी करते हूँ आप तो जानते ही होंगे मैं आपके comment के भी wait करूँगा so मुझे बता देना कैसा लगा so अगर आपको ये वीडियो पसान आईए तो please hit that like button, इस वीडियो को like कर दिया so thank you, thank you, thank you so much so इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धनिवाद, आपका दिन शूब हो, have a good day